हेलो दोस्तों, मेरा नाम Abhishek है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो AICPIN index रहता है माह सितंबर 2024 का। फिलहाल देखिए दोस्तों, इसी के आधार पे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनका डीएनएस अलाउंसेस बढ़ता है। सितंबर 2024 का जो AICPIN उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है वो अक्टूबर के अंतिम वर्किंग डे पे आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया, फिलहाल के लिए अभी रुका है और अभी ये रिलीज नहीं किया गया है। तो इसीलिए जो डीएनएस अलाउंसेस अभी बढ़ने वाला है इसी के आधार पे जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है, इसी के आधार पे जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो हमारे सामने आता है। तो फिलहाल के लिए अभी आंकड़ा जारी नहीं किया गया है। यहीं पे देखें तो जो अगस्त 2024 का है वो 0.1 पॉइंट या परसेंटेज ये डिक्रीज़ हुआ था और जुलाई का ये 1.3 परसेंटेज और पॉइंट इंक्रीज़ हुआ था। तो टोटली अगर समअप करें इन दो महीनों का तो 1.3 से अगर 0.1 माइनस हो जाता है तो 1.2 आपका डिनस अलाउंसेस या फिर आप बोल सकते हैं कि जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आंकड़ा है वो बढ़ा है। दोस्तों इसके अलावा हम आपको एक बात बता दें कि जब ये आंकड़े देर से जारी नहीं किए जा रहे थे तो आपका जो इन्फ्लेशन रेट है समय के साथ जो डियरनेस अलाउंसेस छमाही बढ़ रहा था या सालाना आप देखें बढ़ रहा था, तो कहीं ना कहीं 2-3 परसेंटेज के बाद से ये 6-7 परसेंटेज, इवन ये जब लॉकडाउन लगा था उस टाइम पे 14% तक ये आंकड़ा बढ़ा था, आपका मतलब महंगाई भत्ता बढ़ा था, आप याद करिएगा। लेकिन ये जब देरी से जारी किया जा रहा है तो ऐसी आशंका जताई जा रही है कि कहीं ये मैनिपुलेशन तो नहीं है, क्योंकि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ मार्केट में चीज़ों का प्राइस देखते हैं, दाम देखते हैं, वो कतेक गुना बढ़ा हुआ देखते हैं, कतेक परसेंटेज ज़्यादा वो देखते हैं हाइक। लेकिन जब उनके डियरनेस अलाउंसेस की बात आती है तो वो 2%, 3% और 4% ही डियरनेस अलाउंसेस बढ़ रहा होता है।